Hey everyone, good morning, this is Palami and welcome to my channel by Pukal Zindegi कैसे हो आप सब, आशा करते हूं आप सब बहुत अच्छे हो, सो मैं भी अच्छी हूं और आज नहीं सुभे से बारिश हो रहा है, बहुत ज्यादा, non-stop यहां पर शायद रेड अलर्ट या और इंज अलर्ट कुछ है तो जिस विजए से बहुत ज्यादा बारिश हो रहा है तो मोरोजित सुबह सुबह ऑफिस निकल गया और फिर थोड़ी दिर में ऐसे बैठी थी अभी लगोंगी थोड़ा-थोड़ा काम करूंगी पानी आया हु तो बस थोड़ा आज सुस्ति वाला दिन है ऐसे ही बैठ के बिताने का मन कर रहा है लेकिन थोड़ा बहुत तो काम है वह तो घर का करना ही पड़ेगा तो चलिए पूरा दिन आज शेयर करूंगी आप लोगों के साथ बने रहिए और पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल आशा करती हूँ को आपको जो व्लॉग में डालती हूँ अच्छा लगता है अभी सुभे के आठ बज रहे है पानी आ गया है तो मैं सबसे पहले कपड़े धूलने के लिए डाल रहे हूँ काफी कपड़े जमा हो गये थे बारी शोड़ा है ना कंटिनू तो इसलिए कपड़े थोड़ा दो तीन दिन बाद बाद में धोड़ी हूँ तो पानी जब आत एक बोल होने के लिए इधर बैठाया है एक करी बनाओंगी दोपहर को और साथ में चाय बना लिया मेरे लिए साथ में थोड़ा सा बिसकिट लिया है आज हैवी कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है बाहर बारिश होड़ा आया बहुत तो बस बारिश को एंजॉय करते हुए च चाय पीने के बाद किचन में आगेई आज डाल बनाऊंगी मसूर की दाल बनाऊंगी साथ में कुछ-एक सबजी बनाऊंगी सोचनी हूँँ और एक तो बोल करके रखने हैं तो दाल को सबसे पहले अच्छे से भोक के बोल होने के लिए रख दूंगी डाल के साथ खाने के लिए मैं एक मिक्स्ट वैज बनाऊंगी इसके लिए वैजीज को काट रही हूं बहुत सारा वैजीज डाल के प्लेन एक सबजी बनाऊंगी डाल के साथ वह काफी अच्छा लगता है खाने में एक को अच्छे से लाल लाल करके हल्दी नमक डाल के फ्राई कर लिया और पुड़ा एक रखके आज बनाऊंगी नहीं तो मैं कभी-कभी हाफ करके एक को फिर कारी बनाती हूं तो यहां पर मसाला भी मैंने अच्छे से भून लिया है तो बस इसमें थोड़ा सा पानी दे दू तो थोड़ा बहुत ही पानी डालोंगी और उसके बाद यह बॉइल डेक डाल के थोड़ी देर पका लोंगी 15 मिनिट अच्छे से पक चुका है अभी उपर से में थोड़ा सा घी और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर दे रही हूं इससे टेस्ट बहुत बढ़िया बन जाता है और बहुत अच्छा लगता है मतलब मुझे तो बहुत पसंद है परसनेली तो बस अच्छे से मिला के ग्यास आफ कर दूंगी और एक करें बिल्कुल रेड़ी मतलब घर में काम रहता है ना तो सब कुछ करके ना नहाते नहाते काफी लेट हो गया तो अभी लंच कर लूंगी क्योंकि काफी भूग लग रहा है और लेट भी बहुत हो चुका है तो चली आपको लंच में क्या-क्या है वो पहले एक बार दिखा देती हूं तो आज यहा आज आए मैंने बनाया है एक मिक्स्ट वैच कलांजी डालके यह मिक्स्ट वैच बनाया है। और यहां पर है पतली सी मसूर की दाल धनिया पत्ता और प्याज डालके तो चलिए पहले मैं अपना लंच वंच कर लेती हूं और उसके बाद आप लोगों से फिर से लेती हूं दुमें आज सोचा था यह बैटशिट चेंज करूंगी लेकिन तब काम के चक्कर में नहीं हो पाया तो अभी शाम का टाइम है सोचा थोड़ा भैटगों ठीक कर लेती हूं चेंज कर देती हूं वेट शित अभी मैं शाम में आप लोगों से डाइरिक्ट मिल रही हूँ अभी शाम के छे बज़ रहा है छे क्या सारे छे होने वाला है और मैं अच्छानक से मुझे याद आया कि तीन चार दिन से ना कपड़ा दिया था मैंने आइरन होने के लिए वो लाना ही नहीं हुआ तो बाहर ना नौन स्टॉप बारिश हो रहा है आज मन नहीं कर रहा था बाहर जाने का लेकिन क्या करूं अभी जाना ही पड़ेगा तो जल्दी-जल्दी से रेडी हुई हूँ बाहर जाओंगी अभी जाके कपड़ा लेके आओंगी मुनुजित का भी ओफिस से आने का टाइम हो गया है और इतने बारिश में निकलने का मन नहीं करता है लेकिन क्या करूं काम है जाना ही पड़ेगा तो वही अभी मैं जाओंगी कपड़ा लेके आओंगी और कोशिश करूंगी दिखाने कि बाहर कैसा वेदर है बाहर देखिए नौन स्टॉप बारिश हो रहा है आज पूरा दिन बारिश हुआ तो मैं वैसे चाता लेके ही निकली थी तो जाके आती हूँ जल्दी से जो भी काम है वो सब करके और थोड़ा सा मुझे शॉपिंग भी करना है तो आगे ही मैं घर वापस और यहां पे मैं थोड़ा सा नूडल्स थोड़ा सा ब्रेड लेके आई हूँ ब्रेक्फस्ट के लिए यहां पे अद्रक और हरी मिट्च लेके आई और थोड़ा सा एग लेके आई हूँ यह तो हर सुबह ज़रूरत पढ़ता ही है तो बस लेके आगे उसके बाद मोनोजित भी ऑफिस से आ और वो आते वक्त ना हीलशा फिश लेके आया था तो वही मैं अभी धोके अच्छे से बॉक्स में रख दूंगी कल इसको बनाऊंगी अभी रात के करीब दस बच चुका है और मैं यहाँ पे डिनर लगा रही हूँ कुछ बनाया नहीं वैसे क्योंकि दोपहर में जो भी बनाया था वो सफिशियंट है हम दोनों के लिए तो बस राइस बनाया है तो अभी दोनों डिनर कर लेंगे हम लोग 10-17 बज़े तक कोशिश करते हैं डिनर कर ले तो थोड़ा टाइम मिलता है उसके बाद थोड़ा रिलाक्स करके उसके बाद सो सकते हैं सुभे जल्दी उठना पड़ता है न इसलिए रात के करीब अभी सारे 10 बज़ चुका है हम लोगों का डिनर कम्ट्रीट हो गया उसके बाद किचन का जो भी काम था वो सब करके फ्रेश होके मैं आगे अभी कुछ देर बैट के मोबाइल में देखूंगी ब्लॉग्स बगेरा और जो भी और उसके बाद सो जाओंगी जल्दी सोती हो ना तो सुभे तो जल्दी उठना पड़ता है तो अच्छे से नींद पूरी हो जाती है और बस फ्रेश फ्रेश सुभे उठना होता है नहीं करते हूं वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करना शेयर करना चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना मिलती हूं फिर आपके साथ एक नए व्लॉग में तब तक के लिए अच्छे से रहिए खुश रहिए एंड कीप वाचिंग वाइफो केल जिल्देगे